वेलकम स्टूडेंट्स, मैं विवेक सिंह आज आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल commerce zone पे। चलिए देखिए, मैंने आपको लास्ट वीडियो प्रोवाइड किया था, उस वीडियो में क्या था, उस वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि अकाउंटेंसी क्लास ट्वेल्थ के सिलेबस में क्या-क्या चेंजेस आए हैं, कौन से टॉपिक डिलीट हुए हैं, क्लियर, वो सारी चीज़ें हमने डिस्कस की थी। और आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि क्लास ट्वेल्थ Economics में कौन-कौन से टॉपिक डिलीट किए गए हैं, उनको हम डिस्कस करेंगे। तो देखिए, बहुत ज़्यादा बातें ना करते हुए मैं आपको सीधे पॉइंट पे लाता हूँ, अ, कि कौन-कौन से टॉपिक डिलीट हुए हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप पहली बार मेरे वीडियो को देख रहे हैं, हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें एंड एट लास्ट वीडियो के एंड में कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ कि हमारा वीडियो कैसा लगा आपको, इन्फॉर्मेटिव थी इन्फॉर्मेशन या नहीं, आपको और कौन सी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप ज़रूर बताइए। चलिए अब हम शुरुआत करते हैं हमारे टॉपिक के बारे में कि कौन-कौन से टॉपिक्स क्लास ट्वेल्थ Economics से डिलीट किए गए हैं। तो देखिए, जैसा कि आपको पता है कि लास्ट टू लास्ट ईयर ही हमारा जो सिलेबस है Economics का चेंज हुआ था, जहां पे आपका इंडियन इकोनॉमी को ऐड किया गया था क्लास ट्वेल्थ में, क्लियर, और माइक्रो Economics को रिमूव किया गया था, क्लियर। तो उसी तरह से आज हम बात कर रहे हैं कि हमारे पास दो पोर्शन है क्लास ट्वेल्थ में Economics में, एक है मैक्रो Economics और दूसरा है इंडियन Economics, क्लियर। तो सबसे पहले मैं बात करता हूं मैक्रो Economics की। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, मैक्रो Economics ये क्या बता रहा है आपको। मैक्रो Economics में देखिए कौन से टॉपिक डिलीट किए हैं वो हमको ध्यान देना है। तो देखिए मैक्रो Economics में जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक था एक आपका मनी एंड बैंकिंग, क्लियर। तो मनी एंड बैंकिंग से केवल एक टॉपिक डिलीट हुआ है जो कि क्या है, credit control. Basically credit control के मेथड्स जो थे, जो, अ, जिन चीज़ों की हेल्प से हम क्रेडिट को कंट्रोल करते थे, क्रेडिट की सप्लाई को कंट्रोल करते थे, वो टॉपिक डिलीट किए गए। जैसे क्रेडिट कंट्रोल करने के लिए हम क्या-क्या यूज़ करते थे, कौन-कौन से मेजर्स यूज़ करते थे। हम यूज़ करते थे सीआरआर यानी cash reserve ratio, SLR statutory liquidity ratio, bank rate, clear, open market operation, clear, margin requirement. Means जितने भी आपके ये क्रेडिट कंट्रोल के मेथड्स थे, मेजर्स थे, जिनके थ्रू हम क्रेडिट की सप्लाई को कंट्रोल करते थे, ये आपका मैक्रो Economics के चैप्टर मनी एंड बैंकिंग, हम किस चैप्टर की बात करें, मनी एंड बैंकिंग से इस टॉपिक को रिमूव किया गया है। हालांकि ये टॉपिक आगे के कुछ चैप्टर्स में भी है, बट वहां से ये डिलीट नहीं हुआ है। ये टॉपिक कहां से डिलीट हुआ है, केवल और केवल मनी एंड बैंकिंग चैप्टर से इस टॉपिक को डिलीट किया गया है। मींस क्रेडिट कंट्रोल या क्रेडिट क्रिएशन के लिए जो आपके मेथड्स थे या जो, अ, मेजर्स थे, उनका, उनको, उसको हमने क्या किया है, डिलीट कर दिया है, क्लियर। चलिए अब हम बात आते हैं कि मैक्रो Economics में और क्या डिलीट हुआ है। मैक्रो Economics में आपका लास्ट यूनिट आता है बैलेंस ऑफ पेमेंट, जिसमें दो चैप्टर आप पढ़ते हैं, एक है फॉरेन एक्सचेंज और एक है आपका बैलेंस ऑफ पेमेंट, क्लियर। तो देखिए बैलेंस ऑफ पेमेंट से क्या डिलीट हुआ है।
देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं बैलेंस ऑफ पेमेंट जो आपका चैप्टर है। आप लोग मैक्सिमम लोग होप सो आप लोग टी आर जैन या कोई बुक प्रेफर कर रहे होंगे। अगर एनसीईआरटी है तो उसमें ये दोनों चैप्टर मर्ज होते हैं, बट अगर आप कोई साइड बुक प्रेफर करते हैं तो वहाँ पे आपको फॉरेन एक्सचेंज का एक अलग चैप्टर मिलता है और बैलेंस ऑफ पेमेंट का एक अलग चैप्टर मिलता है। क्लियर? तो हम पहले बात करते हैं बैलेंस ऑफ पेमेंट की। क्लियर? तो जैसे कि आप देख रहे हैं स्क्रीन पे, बैलेंस ऑफ पेमेंट में से हमने जो टॉपिक डिलीट किया वो क्या है, deficit in BOP. Means BOP में जो डेफिसिट की कंडीशन है उस कंडीशन को डिलीट किया गया है, उसकी मीनिंग को डिलीट किया गया है। क्लियर? तो यहाँ पे हमारा क्या डिलीट हुआ है, बैलेंस ऑफ पेमेंट से डेफिसिट इन बीओपी को डिलीट किया गया है। क्लियर? और आता है यहाँ पे, अब आता है आपका फॉरेन एक्सचेंज। फॉरेन एक्सचेंज से हमारा क्या डिलीट हुआ है, फॉरेन एक्सचेंज से हमने डिलीट फ्री मार्केट। क्या डिलीट हुआ है हमारा, exchange rate in free market. Means आपका जो फ्री मार्केट है वहां पे हम एक्सचेंज रेट को कैसे आइडेंटिफाई करते हैं, कैसे मेजर करते हैं, ये चीज जो है आपका किससे डिलीट हो गया है, फॉरेन एक्सचेंज से। क्लियर? तो यहाँ पे आपका बैलेंस ऑफ पेमेंट से डेफिसिट बैलेंस ऑफ पेमेंट, उसकी मीनिंग एंड उसका पूरा कैलकुलेशन आपका डिलीट हो गया है। और फॉरेन एक्सचेंज से आपका क्या डिलीट हुआ है, फॉरेन एक्सचेंज से डिलीट हुआ है हमारा to determine the exchange rate in free market. Means free market में हम एक्सचेंज रेट क्या आइडेंटिफाई करते हैं, कैसे फाइंड आउट करते हैं, ये टॉपिक आपका जो है इस चैप्टर से डिलीट कर दिया गया है। क्लियर? तो ये था आपका मैक्रो Economics. अब आते हैं हम लोग इंडियन Economics. देखिए जो सेकंड पार्ट है हमारा वो क्या है, इंडियन Economics है। अब देखिए इंडियन Economics से क्या डिलीट किया गया है। इंडियन Economics में भी बहुत ज़्यादा चेंज है नहीं, जैसा कि आपने अभी मैक्रो में भी देखा बहुत लाइट स्लाइट चेंज थे। ठीक है, आप देखिए मैं पूरा पूरा मैक्रो का एक बार चेंजेस जो भी हैं वो स्क्रीन पे आपको दिखा दे रहा हूँ, आप उनको देख लीजिए। ठीक, चलिए अब हम बात करते हैं इंडियन इकोनॉमी की। तो इंडियन इकोनॉमी में देखिए हमारे क्या चेंजेस हैं। ठीक है, तो देखिए इंडियन इकोनॉमी में जो हमारे चेंजेस हैं वो क्या हो रहा है, सबसे पहला तो चेंजेस आ रहा है आपका इंडियन इकोनॉमी में क्या चेंजेस आए हैं। क्लियर? तो देखिए इंडियन इकोनॉमी में जो सबसे पहला चेंजेस है वो आपका चैप्टर आता है current challenges facing in Indian economy या फेसिंग बाय इंडियन इकोनॉमी। तो उसमें सबसे पहला जो टॉपिक डिलीट हुआ है वो education sector, challenges facing in education sector and alternative farming and organic farming. Clear? तो इंडिया में जो हमारी एजुकेशन सेक्टर का क्या ग्रोथ है, growth of education sector and alternative farming and last topic क्या है इस, इस चैप्टर से आपका है ऑर्गेनिक फार्मिंग। क्लियर? तो ये सारे टॉपिक्स जो है हमारे इस चैप्टर से रिमूव किए गए हैं। अच्छा, दूसरा एक चैप्टर आपका आता है इंफ्रास्ट्रक्चर। क्लियर? तो इंफ्रास्ट्रक्चर जो टॉपिक है उस टॉपिक से हमारा जो टॉपिक पॉइंट डिलीट हुआ है वो हुआ है एनर्जी। क्लियर? तो इंडियन इकोनॉमी से देखा जाए तो कोई बहुत ज़्यादा डिलीट नहीं हुआ है, जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। तो यहाँ पे क्या क्या डिलीट हुआ, क्या आ, क्या डिलीट हुआ है आपका, growth of education, alternative farming and organic farming. Clear? और जो आपका इंफ्रास्ट्रक्चर चैप्टर है उस चैप्टर से केवल एक टॉपिक डिलीट हुआ है जो कि क्या है, एनर्जी। क्लियर?
तो ये तो बात हो गई आपकी इंडियन इकोनॉमी की। तो ये था हमारा टोटल जो भी डिलीट हुआ है पोर्शन किसका, क्लास ट्वेल्थ Economics में। क्लियर? तो अब आपको जो बोर्ड की प्रिपरेशन करनी है वो इसी के अकॉर्डिंग प्रिपरेशन करनी है। तो बोर्ड ने आपके लिए कुछ टॉपिक डिलीट करके आपके लिए ईजी कर दिया है, लेकिन हाँ जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक थे वो डिलीट नहीं हुए हैं। It means आपको नेशनल इनकम तो पढ़ना कंपलसरी है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, बच्चे अक्सर, अक्सर उसमें प्रॉब्लम फेस करते हैं। क्लियर? बट वो आपको पढ़ना ही पढ़ना है एनी how. Clear? तो देखा जाए तो Economics में ओवरऑल कोई बहुत ज़्यादा डिलीट हुआ नहीं है सिलेबस, आपको लगभग पूरी ही Economics पढ़नी है। So if you like video so please like, comment and share. Clear? और अपने सजेशंस आप हमको, अ, कमेंट बॉक्स में बताइए, आपको और क्या चीज़ें चाहिए। क्लियर? और किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए, हम आपको वीडियोस प्रोवाइड करेंगे, चाहे वो Economics से रिलेटेड हो, चाहे वो अकाउंट्स या business studies. Clear? So thank you and have a nice.